नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम रुपेश और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Bihar Technical यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस वीडियो में आप सबको बताने वाला हूँ Flipkart ऐप से मंगाए गए आइटम को रिटर्न कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, यदि आप भी Flipkart एप्लीकेशन से कोई सामान को ऑर्डर किए हैं, मंगा लिए हैं, उसको आप रिटर्न करना चाहते हैं और अपने पैसे को वापस लेना चाहते हैं तो इस वीडियो को ध्यान से देखते रहेगा। दोस्तों, इस वीडियो में आप सबको लाइव बताने वाला हूँ कि आप किस तरह से Flipkart से मंगाए गए आइटम को आप रिटर्न करके पैसे वापस आप ले सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि यदि हमारी ये वीडियो पसंद आई तो हमारे मेहनत को सफल बनाने के लिए प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। और अभी तक आप हमारे यूट्यूब चैनल को, Bihar Technical यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इस तरह का और भी हेल्प वीडियो को देखने के लिए जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके घंटों को सुधा को ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन से फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन ओपन हो जाने के बाद में लेफ्ट की तरफ से राइट की तरफ इस तरह से ड्रैग करना है, जैसे कि मैं कर रहा हूँ। लेफ्ट की तरफ से राइट की तरफ जैसे आप ड्रैग कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको बहुत से ऑप्शन मिलता है, जहाँ पे लिखा लिखा हुआ है माई ऑर्डर्स, आपको माई ऑर्डर्स पे ही क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप Flipkart ऐप से जितने भी आइटम या सामान को मंगवाए होंगे, ऑर्डर किए होंगे, यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप जिस आइटम को रिटर्न करना चाहते हैं आपको उस पर क्लिक करना है। यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे केस में मैं एक शूज को मंगाया हूँ, इसकी डिलीवरी हो चुका है, इसको हमें रिटर्न करना है तो हम इस पर क्लिक करते हैं। तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जिससे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप सबको मैं एक बात बता दूँ, जिस आइटम की डिलीवरी हो जाती है यानी कि हमारे पास रिसीव हो जाता है उसको हम रिटर्न कर सकते हैं, और जो सामान हमारे पास डिलीवर नहीं होता है उसको हम कैंसिल कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आप कोई आइटम को ऑर्डर कर दिया, वो आपके पास अभी तक नहीं आया है, तो उसको आप कैंसिल कर सकते हैं। यहाँ पे जो आप शूज देख रहे हैं इसकी डिलीवरी हो चुकी है, यानी कि ये आइटम हमारे पास आ चुका है, इसको हम रिसीव कर लिए हैं और इसको हम रिटर्न करना चाहते हैं। तो रिटर्न करने के लिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्लिक करना है जहाँ पे लिखा रिटर्न। दोस्तों, इससे पहले आप सबको एक बात को ध्यान देना है, Flipkart से मंगाए गए आइटम या सामान को आप जब चाहेंगे तब आप रिटर्न नहीं कर सकते हैं, उसकी एक सीमित डेट होता है। आइटम की डिलीवरी हो जाने के बाद लगभग एक हफ्ते के आसपास रिटर्न पॉलिसी का डेट होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जिस जूते को हमें रिटर्न करना है इसकी डिलीवरी 16 सितंबर को हुई है, यानी कि 16 सितंबर को हम इसको रिसीव किए हैं और इसका रिटर्न पॉलिसी डेट 26 सितंबर तक है, यानी कि 26 सितंबर तक हम इस आइटम को रिटर्न करना चाहें तो कर सकते हैं। इसके बाद हम रिटर्न करना चाहेंगे तो हम नहीं कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, इस बात को ध्यान देते हुए आइटम को रिटर्न करने के लिए नीचे मिलेगा आपको रिटर्न, तो आपको रिटर्न पे ही क्लिक कर देना है। जैसे आप रिटर्न पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। दोस्तों, यहाँ पे रीजन पूछ रहा है कि आप किस रीजन से इसको आप रिटर्न करना चाहते हैं। फ्रेंड्स, किसी भी आइटम को रिटर्न करने के लिए रीजन होता है, तो जो भी रीजन है आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। दोस्तों, आप जो आइटम मंगाएंगे उसी आइटम के रिगार्डिंग यहाँ पे आपसे रीजन पूछा जाता है। जैसे कि हमने जो जूते मंगाए हैं इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, इस वजह से हम इसको रिटर्न करना चाहते हैं। तो यहाँ पे हमें सेलेक्ट करना है कि किस रीजन से हमें इसको रिटर्न करना है। तो इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो इसके लिए सबसे नीचे ऑप्शन मिल दिया गया है quality of the product not as expected.
यानी कि हम जिस तरह से क्वालिटी को एक्सपेक्ट किए थे उस तरह से नहीं है, तो हम इसको सेलेक्ट करते हैं। यदि आपको रीजन समझ में नहीं आ रहा है तो यहाँ पे आप कोई भी रीजन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसका तो आपके सामने कुछ इस तरह के इंटरफेस आएगा। दोस्तों आप जो रीजन सेलेक्ट कीजिएगा उसी रीजन के रिगार्डिंग आपको और भी रीजन यहाँ पे सेलेक्ट करना है, यानी कि पूछा जाएगा। दोस्तों यहाँ भी आपको रीजन समझ में नहीं आ रहा है तो आप कोई भी रीजन को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे कमेंट बॉक्स आएगा। दोस्तों यहाँ पे कमेंट बॉक्स में आपको रीजन को मैनुअली आपको डालना है। जैसे कि मान लीजिए कि हम जो शूज मंगाए हैं, जूते मंगाए हैं, इसकी क्वालिटी अच्छी नहीं है, तो मैं यहाँ पे डालते हैं क्वालिटी इज़ नॉट गुड. इसके बाद आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। जिसे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं।
दोस्तों यहाँ पे आप सबको बता दूँ, आप जिस आइटम को रिटर्न करना चाहते हैं, यदि आप उसको cash on delivery पर मंगाए होंगे तो यहाँ पे पूछता है कि आप किस अकाउंट में पैसे को रिटर्न लेना चाहते हैं। यहाँ पे बैंक ऐड करने का ऑप्शन आता है और यूपीआई भी ऐड करने का ऑप्शन आता है। तो आप जिस मेथड से पेमेंट को आप लेना चाहते हैं आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। जैसे कि अकाउंट में लेना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट पे क्लिक करना है और अपना अकाउंट का डिटेल डालना है। यूपीआई से लेना चाहते हैं तो यूपीआई को टिक करना है और अपना यूपीआई आईडी को डालना है। फिर हमारे केस में इस आइटम को मैं पहले ही पेमेंट कर दिया था, यानी ऑनलाइन पेमेंट किया था, इसलिए हमसे यहाँ पे नहीं पूछ रहा है। यहाँ पे ऑलरेडी सेलेक्ट है ओरिजिनल पेमेंट मोड, यानी कि हम जिस अकाउंट से पेमेंट किए हैं उस अकाउंट पर हमारा पेमेंट वापस आ जाएगा। तो यदि आप ऑनलाइन पेमेंट किए होंगे तो आप जिस अकाउंट से पेमेंट किए होंगे उसी अकाउंट में आपका पैसे वापस आ जाएगा। इसके नीचे आपका पिकअप का एड्रेस दिखेगा। यदि आप इस एड्रेस को चेंज करना चाहते हैं तो चेंज भी कर सकते हैं, यानी कि इसी एड्रेस से आपका ये फिर पिकअप होगा। इसके नीचे आपको कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। जिससे आप कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कीजिएगा तो आपका प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। दोस्तों इतना प्रोसेस करने के बाद दो से तीन दिन के अंदर आप जिस आइटम को रिटर्न करना चाहते हैं उसकी पिकअप होगी, यानी कि आपके घर पे Flipkart से डिलीवरी बॉय आएगा और इसको रिटर्न ले जाएगा। आइटम पिकअप हो जाने के बाद में पाँच से सात दिन के अंदर आपके खाते में इसका पैसे रिटर्न आ जाता है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप Flipkart से मंगाए गए आइटम को आप रिटर्न कर सकते हैं। दोस्तों इसको हमें रिटर्न नहीं करना है, इसलिए यहाँ पे हम कंटिन्यू के बटन पे क्लिक नहीं किए हैं। आप सभी को डेमो वीडियो दिखाना था, तो इस तरह से आप इसको रिटर्न कर सकते हैं। आप सभी को वीडियो कैसा लगा है कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। इस वीडियो के रिलेटेड कोई डाउट प्रॉब्लम या कुछ पूछना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में। Thanks for watching this video. Have a nice day.